आप आगे तो हम भी आगे तो चलिए शुरू करते हैं आज कि इस वीडियो में क्लास बरहवी का गणित प्रशनावली 5.3 का पार्ट टू पार्ट 1 में एक से लेकर 8 तक हमने सल्व कर लिया था और आज कि इस वीडियो में पार्ट 2 में 9 से सुरू करेंगे और सारे प्रशने को सल्व कर देंगे देखो 9 से जो प्रश्ण है सारे एक ही जैसे प्रश्ण है इसलिए ध्यान से देखिएगा आपके एक्जाम में इस तरह का प्रश्ण जरूर पुछा जाता है ठीके तो 9 है आपका क्यों y equal to sin inverse 2x by 1 plus x square आईए पहले इस question को हम लिखेंगे ध्यान दिजिएगा बहुत easy है ध्यान से दिखना है question को करना है बिल्कुल घबराने की जरूरत नहीं है सारे question आप लोगों को समझ में आएगा ही आएगा ठीके क्या है y equal to sin inverse 2x by 1 plus x square ठीके यह आपका question है तो अब देखो यह आपका question है इसे sum कैसे करेंगे कुछ पता नहीं चल रहा है नहीं आपको फर्मुला याद है तो देखो आप लोगो chapter 2 में हमने पढ़ाया था inverse traumatic function में कि जब 1 plus x square के फार में होना तो आपको x equal to 10 theta पूट करना होता है याद है chapter 2 नहीं पढ़े रहोगे तो समझो कि आपका calculus समझ में आएगा नहीं ठीके इसलिए बोलते थे कि अच्छे से पढ़ाई करो chapter 2 को ठीके तो यहाँ पर 1 plus x square है न तो हम क्या माल लेंगे माना माना x बराबर 10 theta अब यहां से क्या करेंगे ठीका कमान निकाल देंगे ठीका कमान क्या हो जाएगा यह 10 नहीं दर आएगा तो inverse लग जाएगा यह ठीका कमान आगा 10 inverse x अब देखो इसमें जहां जहां x है क्या भर देंगे 10 theta यहां से हो जाएगा y equal to sin inverse यह 2 10 theta by 1 plus 10 square theta इतना हो गया यहां तो किसी कोई दिकत नहीं अब देखो y बराबर यह sin inverse j का दियों यह जो 2 10 theta by 1 plus 10 square theta है किसका फर्मूला है यह जो फर्मूला होता है sin 2 theta का होता है किसका होता है sin 2 theta फर्मूला सब लिखवाए थे chapter 2 में याद होगा तो ठीक है नहीं तो याद कर लो 2 10 theta by 1 plus 10 square theta किसका होता है sin 2 theta का हम इसके बदले sin 2 theta लिख दिये अब यहां से देखो y बराबर sin inverse और sin क्या होगा cancel क्या बचेगा 2 theta लिख देंगे 2 theta अब यह theta है न ठीटा का मन पॉले से निकाल करके रखे हैं तो क्या करेंगे यहां पर रख देंगे y equal to हो जाएगा 2 10 inverse x अब y is equal to 2 10 inverse x जो आया अब इसको क्या करेंगे और कलन करेंगे यहां तक जो भी काम किये तिरकोडमीती का काम किया है तो आपको फिर से बोलना चाहते हैं जदि आपका chapter 2 सही नहीं है तो जाकर कर लिजिए तब ही आईएगा chapter 5 पढ़ने ठीक है अब करेंगे इसको x के रूप में दिया है x के साफ एक और कलन कर देंगे x के साफ एक और कलन करने पर क्या हो जाएगा dy by dx बराबर यह two constant है ना बाहर निकल जाएगा इसमें दि लगाएंगे तो जाएगा d tan inverse x by dx यहाँ से देखो dy by dx का जो आपका माना गया यह two का two और यह tan inverse x है tan inverse x का फर्मूला 1 by 1 plus x square होता है यानि आपका यहाँ से final जो इसका answer आया dy by dx equal to 2 by 1 plus x square यह आपका answer हो जाएगा ठीक है तो सही से बनाओगे तो बहुत easy है फर्मूला याद रहेगा तो ठीक है है इसका दो नमबर दस नमबर दस नमबर क्वेशन है कि वाई बराबर tan inverse 3x minus x q बटे 1 minus 3x square यह question है ठीक है अब इस question को करने के लिए क्या करना होगा यहाँ पर कैसे दीमाग लगाएंगे तो आपको याद होगा चेप्टर टू में है दो पॉइंट दो का question ग्ला बन जाएंगा आई यह पहले यहांसर थीटा कमान निकाल लेते हैं कि 10 इदर जाएगा तो 1 in verse, x हो जाएगा अब क्या करेंगे अवाई, बराबर अब इसको क्या करेंगे देखो तो 20 Haa, । जहां जहां एक से 10 theta पूट करेंगे इसमें, अ है ऐर inverse 310 theta minus 10q theta by 1 minus 310 square theta ठीक है यहाँ तक हो गया अब देखो y बराबर 10 inverse यह जो 310 theta minus 10q theta by 1 minus 310 square theta फर्मूला होता है यह किसका होता है 10 3 theta का यह फर्मूला होता है याद रहेगा ना कि 10 3 theta का फर्मूला 310 theta minus 10q theta by 1 minus 310 square theta यहनि इसके बदले हम 10 3 theta लिख सकते हैं अब देखो तो क्या हो गया y बराबर 10 inverse और 10 क्या होगा cancel क्या बचेगा 3 theta यह हो गया 3 theta अब क्या करेंगे अब यहाँ पर theta का मान देदेंगे y बराबर ठीटा का मान क्या है 10 inverse इक्स हो गया अब क्या करेंगे अब हम इसको x के साब h औकलन करेंगे x के साब h औकलन करने पर क्या हो जाएगा dy by dx बराबर यह 3 है constant बाहर निकाल देंगे इसमें d लगाएँगे तो d tan inverse x y dx यहाँ से देखो dy by dx बराबर हो जाएगा यह 3 का 3 और यह tan inverse x का फर्मुला पाता है न औकलन 1 by 1 पलस x स्क्वाइर होता है यहाँ से dy by dx का जो मान आ जाएगा वो 3 बटे 1 पलस x स्क्वाइर आ जाएगा यह देखो आपका question number 10 का answer हो गया ठीके तो ध्यान से बनाओगे कुछ फर्मुला याद रखोगे तब भी होगा औकलन का बार बार देखो बुल रहे हैं कि बहुत कम समय मतलब कम काम करना है ज्यादा तिरकुडमिती का ही काम करना है इसलिए तिरकुडमिती को अच्छा करिए ठीके अब चलिए एगारा को देखते हैं एगारा question है कि y बराबर y बराबर cos inverse 1 minus x square by 1 plus x square ठीके यह अपका question है सबसे पहले क्या करेंगे यहाँ देख रहें कि 1 plus x square है तो 10 theta put करना पड़ेगा माना x बराबर इस सब तिरकुडमिती में पढ़ाए हैं ठीके और वहाँ पर हमने बोला भी था कि बहुत important है calculus के लिए chapter 2 पढ़े नहीं हो तो पढ़ लो एक बार फिर से आप से बुल रहें जाओ देखो वीडियो सब ठीके जितना अचाओगा उतना आपका calculus सही होगा यहाँ से theta कमान निकाल दो 10 धर लाएंगे तो यह जाएगा 10 inverse x अब जहाँ जहाँ x है हम x कमान रखेंगे 10 theta यहाँ से y बराबर cos inverse 1 minus 10 square theta by 1 plus 10 square theta यहाँ से हो जाएगा y बराबर cos inverse 1 minus 10 square theta by 1 plus 10 square theta किसका formula होता है? cos 2 theta का किसका होता है? cos 2 theta का formula 1 minus 10 square theta by 1 plus 10 square theta होता है यहाँ से y बराबर देखो cos inverse cos cancel क्या बज़ेगा 2 theta और theta कमान 10 inverse है थेखना थेटा कमान दे देंगे y बराबर 2 10 inverse x हो गया अब इसको x के sub x ओकलन कर देंगे लिखेंगे x के sub x और कलन करने पर क्या हो जाएगा? dy by dx बराबर यह 2 और यह 10 inverse x है ना तो 10 inverse x का यहाँ पर लगाएंगे d 10 inverse x by dx ठीक है? कोई दिखेंगे तने किसी को? अब देखो dy by dx बराबर यह 2 का 2 10 inverse x का डिफ्रेंसियेशन क्या हो जाएगा? यह हो जाएगा अपका 1 by 1 plus x square यहाँ से dy by dx का जुमान आगया 2 बटे 1 plus x square आगया यह दिखी आपका अंसर ठीक है? ते question number 11 भी complete हो गया अब 12 को दिखते हैं 12 आपका question है 12 नमबर कि y equal to sin inverse 1 minus x square by 1 plus x square ठीक है? यह question है तो इससे कैसे करेंगे? सबसे पहले देख रहे हैं कि नीचे 1 plus x square है वहीं माना x बराबर 10 ठीटा यहां से ठीटा कमान निकालेंगे यह हो जाएगा 10 inverse x अब जहां जहां x है 10 ठीटा रखेंगे यह हो जाएगा y बराबर sin inverse 1 minus 10 square theta by 1 plus 10 square theta यहां से y बराबर हो गया sin inverse अगे देखो 1 minus sin square theta by 1 plus 10 square theta किसका होता है यह होता है cos 2 theta का अब यह नहीं लिख देना कि sin 2 theta का होता है नहीं 1 minus 10 square theta by 1 plus 10 square theta cos 2 theta का होता है ठीक है अब देखो तो यहाँ पर ध्यान देना यह sin में आ गया यह cos में आ गया इस cos को sin में change करना होगा तो क्या लिखेंगे sin inverse sin 90 minus 2 theta लिख सकते है कोई दिकत नहीं क्योंकि sin 90 minus theta cos theta होता है यहाँ समय इसको ऐसे लिख सकते है कोई दिकत नहीं है ठीके तो y equal to sin बर sin cancel क्या बच गया 90 minus 2 theta अब theta कमान क्या करेंगे दे देंगे तो y बराबर हो गया 90 2 और theta कमान है 10 inverse x तर 10 inverse x हो गया अब क्या करेंगे इसको x के साफ एक्च और कलन करेंगे x के साफ एक्च और कलन करने पर करिए तो यह हो जाएगा dy by dx बराबर इसमें d लगाएंगे तो d 90 by dx minus यह two constant है बाहर कर देंगे यह d 10 inverse x by dx यहाँ से देखो dy by dx बराबर हो गया constant यहनि 90 है ना तो 90 यहनि constant इसका भेलू क्या हो जाएगा 0 यह 2 का 2 और यह 10 inverse x का क्या हो जाएगा 1 by 1 plus x square यहाँ से final हमारा dy by dx का जो भेलू आया minus 2 by 1 plus x square यह देखो आपका answer ठीक है कोई दिकत नहीं किसी को आगे बढ़ते हैं question number 13 को देखते हैं तीरा देखो आपका है तीरा question है कि y बराबर अपने किताब में देखो cos inverse 2x by 1 plus x square है ठीक है तो चलो इसको बनाएंगे just wise आई काम करेंगे यहाँ भी देखो क्योंकि यहाँ पर भी 1 plus x square है x equal to 10 theta ही पूट करेंगे तो आजाओ सबसे पहले mana x बराबर tan theta ओके चलो यहाँ से theta कमान निकाल लेंगे तो theta equal to हो जाएगा tan inverse x ओके अब क्या करेंगे ध्यान दिजिएगा हम चलेंगे y बराबर cos inverse यह 2x कमान कहा है 10 theta दिएगा 210 theta by 1 plus 10 square theta अब यहाँ से देखो y बराबर cos inverse 210 theta by 1 plus 10 square theta यह किसका परमुला होता है sin 2 theta का किसका होता है sin 2 theta का अब यहाँ से देखो y equal to यह cos inverse यह sin 2 theta है तो sin को cos में change करना होगा तो इससे हम लिख सकते है cos 90 minus 2 theta क्योंकि cos 90 minus theta sin theta हो जाएगा तो हमने sin के बदले cos में change कर दिया अब y equal to होगा cos inverse cos cancel बच गया 90 minus 2 theta यहाँ से y equal to यह 90 minus 2 का 2 theta का value क्या है 10 inverse x तो होगा 10 inverse x अब यहाँ से क्या करेंगे इसको x के साफ x और कलन कर देंगे x के साफ x और कलन करने पर क्या हो जाएगा dy by dx बराबर इसमें d लगाएंगे तो d 90 by dx minus 2 इसमें d लगाएंगे तो d 10 inverse x by dx यहाँ से हो गया dy by dx बराबर 90 का 0 हो जाएगा और यह 2 का 2 और 10 inverse x है न 10 inverse x का फर्मूला 1 by 1 पलस x स्कॉयर होता है तो dy by dx अब का आगया minus 2 by 1 पलस x स्कॉयर अब का answer ठीक है next 14 देखो 14 नमबर 14 क्वेशन है कि y बराबर sin inverse 2x root अंदर 1 minus x स्कॉयर ठीक है अब यहाँ देखो तो 1 minus x स्कॉयर है तो आपको पढ़ाया गया था कि root में जदी 1 minus x स्कॉयर हो उस कंडिशन में क्या मानते हैं x का भेलू माना x equal to sin theta लेट कर लेते हैं तीक है यहाँ से theta का मान निकालेंगे तो यह हो जाएगा sin inverse x याद रखिएगा कि जब root में 1 minus x स्कॉयर हो तो x बराबर sin theta पुट किये जाता है तो यहाँ से y बराबर हो गया sin inverse जहाँ जहाँ एक से sin theta रख देंगे तो 2 sin theta root अंदर 1 minus sin square theta तो यहाँ से y बराबर हो जाएगा sin inverse 2 sin theta root अंदर 1 minus sin square theta किसका पर मुला होता है cos square theta का तो यहाँ से y बराबर sin inverse 2 sin theta और root cos square theta है तो दो में से बो लिखेंगे तो root क्या होगा हड जाएगा तो यहाँ से y बराबर हो गया sin inverse 2 sin theta into cos theta किसका पर मुला होता है यह होता है sin 2 theta का किसका होता है sin 2 theta तो यहाँ से y बराबर sin कट गया प्थित का मान दे देंगे why ब्राबर टू-sin इंवर्स एक्स हो गया अब इसको एकस के साफ एक्च और कलन कर देंगे इस एकस के मिसार ड्यक्स पर करने पर x के साफ एक्ष ओकलन करेंगे तो क्या हो जाएगा dy by dx बराबर यह two constant है बाहर यह d sin inverse x y dx यहाँ से हो जाएगा dy by dx बराबर 2 का 2 sin inverse x का 1 by root अंदर 1 minus x square होता है ठीक है यहाँ से आपका final जो result आएगा dy by dx इक्वाल टू 2 by root अंदर 1 minus x square यह आपका answer ठीक है तो 14 question complete होता है अब हम इसका last देखेंगे 15 15 क्या है 15 भी बहुत अच्छा question है ध्यान से ही करना होगा 15 है y equal to second verse 1 by 2 x square minus 1 ठीक है यह question है तो देखो x square minus 1 है नीचे जब x square minus 1 रगता है उस condition में माना x बराबर cos theta पूट किया आता है ठीक है यहाँ से क्या हो जाएगा theta का मान निकालेंगे तो cos inverse x हो जाएगा अब क्या करेंगे जहां जहां x है cos theta रखेंगे तो y equal to second verse 1 by 2 cos square theta minus 1 अब यहाँ से हो जाएगा y equal to second verse 1 by 2 cos square theta minus 1 किसका परूल लाता है cos 2 theta का अब यहाँ से देखो y बराबर second verse 1 by cos theta उपर जाएगा तो second verse हो जाएगा cos 2 theta है तो second verse हो जाएगा अब y equal to second verse से cancel हो गया 2 theta अब theta का मान देंगे तो y equal to 2 tan inverse नहीं 2 cos inverse x हो जाएगा यहाँ से इसको x के साफ एक्च ओकलन कर देंगे x के साफ एक्च ओकलन करने पर x के साफ एक्च ओकलन करेंगे यह हो जाएगा dy by dx बराबर two constant है बाहर और इसमे डी लगाएगे तो d cos inverse x by dx यहाँ से dy by dx हो गया यह 2 का 2 और cos inverse x का फर्मूला होता है minus 1 by root अंदर 1 minus x तो फाइनल इसका एंसर हो गया dy by dx इक्वल टू minus 2 by root अंदर 1 minus x स्क्वाइर आपका एंसर और इसी के साफ हम लोग का 5.3 complete होता है जिनको कोई दीका तो comment box में comment करें ठीके कोई दिकात तो नहीं है न किसी को देखो जदी आपको calculus chapter 5 अच्छे से complete करना है तो आपको chapter 2 को अच्छे से complete करना ही पड़ेगा तो please आप लोग को नहीं complete है तो इसको देख लिजिए समझ लिजिए नहीं तो आप लोग chapter 2 नहीं पड़ेंगे तो ना 5 समझ में आएगा ना 6 ना 7 ना 8 ना 9 पांच इकसर साइज आपको समझ में नहीं आने वाला इसलिए chapter 2 को पड़ लेना चलो मिलते हैं next वीडियो में